जाहिन मेडम से जाहिन बुश्वाजी करिश्मा सिंग कोई अपडेट अब तक नहीं ठीक है वो फोन कर देंगी हमें मैडम से अपको समझाता हूँ तीये जो गलती से नकली हसीना मैडम को दिये गए फिर बाहर आपने मुझे दो हजार उपे उदार दिये फिर तुरंट बात मुझे आपने दो हजार उपे उदार लियें अब ये दो हजार रुपे जो मांग रहा हूँ, ये दो हजार रुपे वो नहीं है, ये जो गलती से किसी और के पास गए, ये दो हजार रुपे वो दो हजार रुपे है, जो आपने मुझे उदार दिये थे, और तुरद बाद मुझसे उदार लिये थे, वो दो हजार रुप हमने पाँच किलो बिर्यानी कब मंगवाई कब मदलम ए बिल्ले क्या आप शानब बक्की जा रहे हो तुम कब से देख रहे हैं हम नहीं नहीं मैं आपको समझाता हूँ कुछ से समझना हमे क्या बोल रहे हैं 2000 दिये 2000 लिये अब ओर मैडम सर ने पाँच किलो बिर्यानी ले ली मैडम सर की तरफ देखो लगता है तुम्हें वो अकेली पाँच किलो बिर्यानी खा भी सकती है क्या हाँ नहीं नहीं खा सकती अभी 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 आउडर करवाता पाँच किलो बिर्यानी मैं खुच जाके दे के आया हूँ, पैसे बोले, तो कहने लगे के, तुम दे दे ना, बात में मैं तुम्हे दे दूँगी, अब देखो, तो आजार रुपई, एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट, ये कहा की बात है, कहा की मतलब सड़क पे, उस तरह, सड़क की उस तरह, तु तो, क्या दिखा? छेरा नहीं दिखा, एक मिनिट, इक मिनिट. अपने आप लोग यहां पर क्या कर रहे हैं? हमने आप लोगो को छोपडा के पास बेजा था, क्या बात कर रही है, मादम से? आपनी थो हमें फोन करके बोला, दिवान चॉक जाने के लिएम आप पे कुछ दंगा फसाद हुए मां का स्थिति संभालने के लिए हम वाँ पॉचे तो पदचला मां कुछ हुआ ही निये सब तो नॉर्मल था करिश्मा सिंग आप ऐसी स्थिति में चोपडा को अकेला छोड़ कर आई हैं हमने नहीं छोड़ा है मैडम सिर अपने ही हमें बोला मां से जाने के लिए और आप खुद आ रही हैं चोपडा की प्रोटेक्शन के लिए हमने कब बोला आप से यह सब मैडम सिर आप ने ही हमें फोन किया यह देखिया पुश्पाजी जी तुरंट चोपरा साप को फोन कीजी उनसे कहीए अगर कोई भी हमारा नाम लेकर खुद को हसीना मलिक कहकर अगर उनके पास आता है तो उसे अंदर आने ना दे और पैसे तो बिल्कुल भी ना दे वो असली हसीना मलिक नहीं है प्लीज जल्दी फोन कर जी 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 क्या वो नकली हसीना मलिक थी क्या माडम सेर वो नकली हसीना मलिक पैसे लेकर भी चली गई उसे रोकना होगा उसे रोकना होगा जल्दी रोकना होगा माडम सर अरे मेरे दूहजार रुपई चीता चातुरवेदी जल्दी आओ ये लाइट्स कहां गई उपर की माडम सर वो बनाने के लिए दिये थे शाम तक बन जागा माडम ठीक है शाम तक आजाने चाहिए किसी भी कीमत पर जिमाने के लाइट्स ये तो सेम हमारे नम्मर के जीत है आप काई काड मैम अजकर फर्जी पुलिस की न्यूस बहुत चल लेगी आपने देखा होगा मीडिया में इसलिए पूछना पड़ता है ने बिल्कुल सही बात है आप अपना काम कर रहे हैं ये लीजे जैहिंद मैं हमें जाने दीजे अरे ऐसे कैसे जाने दे मैडम असली वहां नकली यहां सो यू अरंडर अरस्ट आये उतर यह नीचे जैहिं सर जैहिं पुस्पा जी आज खाने में राजमा चावल है या और कुछ है अलुगोबी की सबजी अच्छा ठीक है भाई तलाशी लो सर तलाशी में वह आपको आलुगोबी सबजी मिलेगे हम सच कह रहे हैं आज हम् Kerry में राजमा चावल नहीं लाए हैं है अच्छा तलाशी हो रही है दस लाख रुपएयों कैसे दस लाख सर मेरे दस लाक चले भाई, तलासी लीजिए सर आप आईए केबिन में बेठिए कब खवास है हम आईए, यहां पैसा कैसे मिलेगा आपका क्यूं नहीं मिलेंगे, दिये भी तो यहां के ऐसे चोको है हसीना मलिक जी अपने हातों से गिन कर दिये थे दस लाक कैश अमा वो नकली हसीना मलिक को दे दिये आप अपना दस लाक कैश यह बढ़िया है, पहले खुदी कहती है कि आपके पीछे आपकी ऐसे चो साहिबा आएगी हमारे प्रोटेक्शन के लिए और अब कह रही है कि वो नकली हसीना मलिक थी हो सकता है कि आप दोनों मिली हुई हो मतलब इंसान पिंजरे के सामने खड़े होकर भी शेर को छेड़ने से डरता और तुम खुले हाँ हमारे सामने पंगा ले रहे हो पंगा नहीं ले रहा हूँ, सच कह रहा हूँ यह आप दोनों की ही मिली भगत है मुझे 10 लाग का चूना लगाने की अमा जन्दिगी से नराजगी चल लिए के तुम हारी जो तुम हमारे ही थाने पे खड़े हो के हमको धमका रहे हो मढ़ होग जाये के चोड़ने के चोड़ने के लिए जौड़ने के लिए मत कहिए हमें, सब के सामने दोखा धड़ी का अलजाम लगाए नोने इनकी चोक्त करिश्मा सिंग जे छोड़ दिजे, इटन आउडर हम सब जानते हैं, पहले बात को सुना कीजी, फिर अच्छे से समझा कीजी, उसके बाद रियक्ट क्या करिए क्या लगता है करिश्मा ची, क्या हमारे डिपार्टमेंट के बारे में कोई कुछ बोलता है तो हमको गुसा नहीं आता हमको भी बहुत गुसा आता है, लेकिन क्या करें, जब हमारा ही सिक्का खोटा हो तो क्या कर सकते सारे सबोट सारे गवाइल इस बात कर इचारा कर रहे है या निके करेशुमा सिंघ और नकली हसीना मलीग आप दोनों मिलकर सारे बारधात को अंजाम दे रही है सुर्ड लेकिन हसीना मलीक तो बज जाएगी क्योंकि नकली हसीना मलिक अभी तक किसी के सामने नहीं आये लेकिन आपका क्या होगा, आप सब के सामने हैं? हम सब जानते हैं गरिशमा ची. अगर ये गुनाच साबित हो गया, तो क्या होगा पता है? सार लेकिन, आप अच्छे से जानते हैं की हम एकदम निर्दोश है और… आपके जानने से, मेरे मानने से कुछ होगा? आप सब अच्छी तरह से जानते हैं कि कानून सबूत मांगता है आप अपने बेगुनाई का सबूत लाईए ना जाहिए जाहिए उस अपराधी नकली हसीना मलिक को घसीटे हुए मेरे सामने लेकर आईए और अपने बेगुना होने का सबूत पेश किजिए एसा ही होगा सर इस नकली हसीना मलिक को चौबिस घंडा के अंदर अंदर हम आपके सामने लाएंगे और यह हमारा आपसे वादा और यह पूरा दुनिया जानती है कि करिश्मा सिंग अपने वादा का कितना पक्की है ऐसा ही हो तो बहुत अच्छा है चीक है करिश्मा मैडम सब कुछ वर्दास्त कर सकती है लेकिन वर्दी पे दाग लगे बरदास्त नहीं कर सकती जहीन मैडम सिंग जहीन मैडम सिंग वो मिली नहीं पुष्पाजी असली नकली के चक्कर में सब कुछ गड़बड हो गए हम जब नाकी पर पहुँचे तो उसे असली हसीना मलिक समझ कर जाने दिया और हमें नकली समझ कर पकड़ लिया और इस अफरा तफरी में वो फ्रॉड हाथ से निकल गए शुक्र है उपर वाले का का सुकर का है यह आप राधी हाथ से निकल रहे तुम सुकर मना रहे हो बगमान का अरे शुक्र इस बात का है कि मैं अकेला उल्लू नहीं बना अचाओ के पोलिस भी उल्लू बनिये यह नकली हसीना मैडम है न बहुत शातिर है ऐस से कंफिडेंस से ठकती है न कि उसके शिकन जैसे कोई बच नहीं पा रहा है कब तक बचेगी वो बिल्लू तजुर्वा कहता है हमारा कि जूट कागस की उस नाव की तरह होता है जब बहुत देर तक बहुत दूर तक नहीं जाती कभी न कभी डू भी जाती है ठीक उसी तरह इस नकली हसीना मलिक का सच भी एक न एक दिन दुनिया के सामने आ कर रहेगा सही का मैडम सर आपने सच को कितना भी छुपा लो आखर कार सामने आई जाता है मैडम सर दीएस्पी सर आयते काफी गुस्से में थे उनके साफ वो बिल्डर चोपड़ा भी था कह रहे थे हम जानते हैं पुष्पजी लीएस्पी सर का फोन आया था हमने उनसे वादा किया है कि चौवीज गंटों के अंदर-अंदर हम इस नकली हसीना को ढूंडी लाएंगे उसका जरूरत नहीं पड़ेगा माडम सर क्योंकि हमने उसको ढूंड लिया अरे वा यह तो बहुत अच्छी बात है करिश मसिंग आम प्राउड ओफ यू बताएए कौन है वो फ्रॉड आप आप है वो जो जो उस फेक हसीना की पात्नर है और जो उस धोके बास के साथ मिलके यह सारा वार्दात को अंजाम दे रही है यह क्या कह रही है आप इतना बड़ा इल्जाम लगा रही है आप मैडम सर को आप अच्छे से जानते हैं मैडम सर यह सब करना तो दूर कभी सोच भी नहीं सकती हमें भी यही लगता था पुषपाजी लेकिन अफसोस हम गलत है क्योंकि जो सच है ना वो हमारी आखों के एकदम सामने खड़ा हुआ है हमें तो शुरू से ही डाउट था इसलिए हम सोचे कि क्यों इतने सीरिस केस को हसीना मैडम इतना लाइटली ले रही थी क्यों कोई ठोस कदम नहीं उठा रही थी उस फेक हसीना ते खिला और क्यों जब हम कुछ भी करने चाते थे तो हमको रोग दिया जाता था मैडम सुरू उसका क्या जो नकली ऐसे चो बनके भार घूम रही है उस केस को हम परसनली हंडिल कर रहे है आपको जो कहा जा रहा है वो करिये एंड प्लीज फॉलो दी ओर इस अब हमें समझ में आ रहा है कि क्यो हमें प्रोटेक्शन के केस के नम पर चोपडा के या भेजा गया फिर हमें कॉल करके वहां से हटाया गया और ये बोला गया कि हम चोपडा से कहें कि स्वैम हमारी सीनर हसीना मैडम माहा आ रही है उनके प्रोटेक्शन के लिए यह पूरा खेला स्क्रिप्टिड था ताकि चोपड़ा को लूटा जा सके और हमेज बात के लिए फसाया जा सके कि हम उस असीना से मिले हुए हैं और देखिए हम फस्के लेकिन अब बस अब भौत हो गया क्योंकि हम सब कुछ सहन कर सकते हैं लेकिन अपनी वर्दी पर लांचन बिल्कुल परदाश्ट नहीं कर सकते हैं पकड कर लाएंगे ढूंग कर लाएंगे उसको और ये थाबित करेंगे कि आप उनसे मिली हुई हैं हम नहीं हमारा वर्दी और हमारा इमान एकदम बेदाग है आपकी वर्दी के प्रती आपकी इमानदारी और समर्पन को हम अच्छे से समझते हैं हम ये भी समझते हैं कि इस असली नगली के चक्कर में आप अपना आपाख हो रहे हैं। अपना दिमागी संतुलन खो रहे हैं और हम पर बिना किसी सबूत के इतना बड़ा इल्जाम लगा रहे हैं। वो भी मिल जाएगा मैडम सेथ। क्योंकि अब जो होगा न, वो सबूत के साथ ही होगा। जाहिल मैडम सेथ। ये सही है? क्यों हो सही? फूल है याद। तिकर है कि संतुची के हाथ में भूले। अरे तुम दोनों को बोला, तुम दोनों न एक नमर के भूलू। अरे एक लज़े की हाथों में गुलाब ये ऐसी हलकत कर रही है, इसका मतलम क्या होता है? का होता है बिलू, बताओ ना हमगो। उसका मतलम साफ है कि लड़की को किसी दो में से एक को चुना है अपने प्यार के लिए और फिर इस और के जिंदगी में वो दो लंगूर कौन है? pur हम दोन होंगे जरूर, जरूर, जरूर अब संतो जी के जिंदगी में कौन रहेगा तु के तू इसका फैसला तो गुलाब की आखरी पंखुडी वही दिसायड करेगी कि कौन होगा संतोजी अपती या फिर उसके बच्चय का मामा मा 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 करके बताता हूं यह मैं हम यह हम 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 हर यह को खागि आई हमको खागे पन्कुर अइख रहे हो दोनो हमको खागे संतु जी फूरा का पूरा गाल्कुलेशन बिगाड़ दिया मेरा एक तुम दोनों के लिए ने कर रही हूं शीना मडम ओ करिया है कन्फ्यूज रू दोनों के बीच में कौन सही है और कौन गलर तुम दोनों कहां से बीच में आ गये हाँ हो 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 खुदा पहाड और निकला मामा वो भी दो दू अब लिए हो चारे चटप हैं संतोज जी आप फिकर मत करो मैं खोजी रिपोर्टर हूं ऐसे सवालों का जवाब खोजना ही तो मेरा काम यूँ गया और यूँ आया संतोज जी वैसे भी आपने हमको नहीं से कम मत आ कियेगा हम आज अभी इसी वक्त ही कासम खाते हैं कि कौन सही है हसीना मेडम की करिस्मा मेडम फेंख रहें यहां की तूद करहेंगे हम अएंगे यहीं सब तुज लेकिन जवाह कहीं जा रही पित जी, मैडम हम इस सवाल का जवाब धूढने जा रहे हैं ना कि कौण सही था हसिना मैडम कि आप क्यों ? हमारे जज्च्ट्च्मेंट में भरोसा नहीं आपको नैं मैडम हमको तो कोई सक निया हमको तो पूरा भरोसा है कि इस सवाल जो है नही शंटू जी का था कि अना कि संतु जी थोड़ी छोटी सी है, मासूम सी है, प्यारी सी, इसलिए अब जो हुआ है, जो सच है, उसका कोई ने कोई सबूत तो होगा ही ना, वहीं धुर्णने जारे मेडम हम. उसका कोई जरूरत नहीं है, सबूत ऐसी ही मिल जायगा. इसे मिल जायगा मेडम? हाँ, हाँ, हम आपके कंगन ले आएंगे, नहीं भूलेंगे, ले आएंगे, अब रखें फोन, प्लीज फोन मत करें. मैडम सर, आपकी साथ कुछ बात करने थी. पुश्वा जी, अभी नहीं, अभी थोड़े से बिजी हैं, बाद में. जी. मगर ज़्यादा वक्त नहीं लेंगे आपका, बस दो मिनिट. ठीक है, काहिए? बाहर करिश्मा जी ने आपके साथ जिस तरीके से बात की, हमें नहीं अच्छा लगा. उनकी तरफ से हम आपसे माफी मांगते हैं. पुश्वा जी, हम समझते हैं, इस ओकी. आप अपना काम करिए, हमें अपना काम करने देजे. बात में बात करें. मगर ये भी कोई बात हुई. ये भी कोई तरीका हुआ बात करने का. हर बात के एक सीमा होती है के नहीं? बात में बात करें, पुश्वा जी, हम मस्रूफ है जरा. अब ना चोटा देखा ना बड़ा देखा जो मूह में आया भंक दिया है आप सीनियर हैं के साथ बहला कोई ऐसे बात करता है कुछपाजी आप हम भी सीनियर हैं मगर वो मान दी कहा है थेर अमारी तो बात छोड़ी दीजिए मगर आप चिंता बत कीजिए कान पकड़कर उनको आपके सामने खड़ा कर देंगे और आपसे माफी मगवाएंगे, माफी तो उनको मांगनी पड़ेगी आप मस्रूफ थी काम में नहीं नहीं आप बोल लीजे जी ऐसे कैसे आप पे वो इंजाम लगा सकती है आपने फोन किया, आप क्यो करेंगे उनको फोन माफी तो उनको माँनी पड़ेगी आपसे मगर तब तक उनकी तरफ से हम आपसे माफी मांगते हैं कुशपँजी थांक 그게 कुश्य नए नए थांक ए इव् – सौरि वो कहेंगे आपसे नहीं हम आपसे कह रहे हैं थांक्यू। आपकी बाते सुनकर अभी अभी हमें उस फेक हसीना को पकड़ने का एक आइडिया क्लिक हुआ है। करिश्मा सिंह ने क्या कहा कि हमने उन्हें फोन किया। जबकि हमने तो कोई कॉल किया ही नहीं तो फेर उनके मोबाइल फोन पर हमारा नाम लिखा हुआ कैसे आ सकता है। इसका मतलब एक ही है कि ये फेक हसीनाक जो कोई भी है उसने हमारे सिंप काड़ का एक क्लोन सिंप बनाया है। और अब ये यही क्लोन सिंप काड़ बनेगा उस तक पहुचने का जरिया। थैंक यू। का हुआ? कुछ नहीं है। असेस पे जारी हसीना मलिक की बदकिस्मती देखकर आखे चलगाई। अब मिजान के मेसेज पढ़ रहे है। पिचारी उसकी शादी को लेकर बड़ी परिशान है। क्योंकि अब ये शादी तो होने से रही। क्योंकि उनकी बेटी का नाम जो इतना बदनाम कर दिया है हमने। कोई शरीफ लड़का तो उनसे शादी करेगा नहीं। रानी। उनकी चिंता करना तुम छोड़ दो और तुम खुदाई की चिंता करो। रैसन भी। बहुत बहुत चुकिया मिस सेहर को वह असीना मलिक के नाम से। रानी, अब हमरी मानो तो निकलने के ना से। अगर पकड़े गयना तो बहुतते पड़ेगी। भाग तो तुम्हारी सही है चलो। अफी कमालिया नामने इस असीना का नाम इस्तमाल करके। अब निकलना चाहिए आसे। वैसे भी। जादा लालत भी बुरी बला होती है। चलो निकलते है। ये लो, इस परदी पोन का गोई काम नहीं है। क्या हुआ? हसीना का मैसेज। पड़ो। अच्छाम जी नमस्पे। है सचो हसीना मली from Mihila police. होने की कंगाण लेने 5 फिलता हाँगी। और में? ये ओधी नहींWest राणी answers राणी के सब्सक्तिर क्या गोफ। ताहँ। होने के कंगन! students hi mater नमस्ते बिटम नमस्ते नमस्ते आईए आइए ये लिजी माडम आपके क्रूँ कैसे लगे अपको अच्छे बहुत अच्छे इसमें क्या है इसमें गईने है अभी वर्कशब से रेडियो क्या है क्या हम देख सकते हैं जी बनकुल जी जी अरे वाँ एकदम लेटेस पीसे ये तो बहुत ही अच्छा है क्या हम ये खरीद सकते हैं? जी बिल्कुल प्यो नहीं तो बस पे ठीक है इसे भी पैक कर दीजे मेडम इसकी पेमेंट हाँ पेमेंट आप एक काम कीजिए इसको और इसका बिल दोनों का साथ में थाने बिजवा दीजे हम वहीं पेमेंट करते हैं जी जी कोई बात दें दीजे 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 अच्छा जी पर मोर अठेट शबस्क्राइब आप प्ड़स्ट आजनल क्लिक अजवाचित आज बुक्ष का प्रेंट आप एक कर दीजे